तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल एजुकेशन पॉइंट में तो आज हमारा टोपिक रहने वाला है राजिस्तान के दूर्गी से सम्मन्दि टोप M.C. क्यूशन तो चलो स्टार्ट करते आजी क्लास को और देखते हैं अपने पहले प्रश्न को तो पहला प्रश्न है हमारा दसरत सर्मा की अनुसार चित्तोड का पर्थम विजयता माना जाता है चेतर सिंग, सोरी तेज सिंग, चेतर सिंग, समर सिंग और बपारवल तो दसरत सर्मा की अनुसार चित्तोड का प्रतम विजयता मना चाता है अप्सन नमर भी जेत्र सिंग को और जेत्र सिंग को पाँच आखवाला सासक भी कहते हैं पाँच आखवाला सासक ठीक इनुने 1227 में भूतळा का युद्थी कहता है जिसमें इल्ट तुति में इसको हर है था एश ने ठीक ओर इसे प्रगाद्या रखना है कर तीन आखवाला सासक कहते हैं आपके महराणा कुम्बा को और एक आखवाला सासक कहते हैं आपके रणा सांगापुर। ठीकेक, आगे बात करते हैं अगले प्रश्ण की दूसरा प्रश्ण है, लाखेटा बारी किस दुर्ग में एस्तित हैं, तो लाखेटा बारी सरणा दुर्ग, चैगड़ दुर्ग, सोनार गड़ दुर्ग और चितोड़ गड़ दुर्ग, तो अप्शन एकमत रेसा दुर्ग जहां पर खेती की जाती है, खेतरपल की दरिष्टी से राजस्तान का सबसे बड़ा दुर्ग है यह, यह मेसा के पठार परस्ति थे, इसके आकरति वहल मचली के समाने, यहां पर एक प्रशिद विजयस्तम है, जिसका निर्मार 1440 से लगागर 1448 के मध प्रश्ण की, तीसरा प्रश्ण, समिध्यस्वार मंदिर या त्रिभौन नराण मंदिर की सेली में निर्मे थे, नागर चेली, त्रविड चेली, पंचायतन चेली और कोई नहीं, तो समिध्यस्वार मंदिर या त्रिभौन नराण मंदिर, यह आपके चित्तोडगड दूर दुर्गों की संख्यां की दर्ष्टी से राजस्थान का अस्तान कौन सा है पहला दूसरा तीसरा और चोता तो दुर्गों की संख्यां की दर्ष्टी से राजस्थान का अस्तान है उप्षन नमबर सी तीसरा पहला स्तान किसका है और दूसरा स्तान किसका है यह आपको आंसर कमेंट करके बताना है ठीक एक, राजस्तान का इसमें तीसरा स्थान है आगे बाद किते अगले प्रश्न की प्रश्न नमबर पांच चितोडगर दुर्ग में इस्ति जेहन कीर्थी स्थम्ब किस जेहन तिर्थंकर को समयर्पी थे जो चितोडगर दुर्ग में जेहन कीर्थी स्थम्ब है हुए थे चिन में से अप्सरम बस्ची हो जाएगा आदिनाथ या रिशवद्यव इनको समयर्पी थे आपके कौन सा जेहन केर्थी स्थम और जेहन तिर्थंकर के सुर जेहन दर्म के परतम तिर्थंकर थे चोविश्वे तिर्थंकर थे आपके महभीर स्वमी ठीके किसके बारे में द्यारकना आपको और पार सुना थे ते विश्वे नुमबर के चेहन तिर्थंकर आगे बाद करते अगले प्रश्न की चत्ता प्रश्न क्षेत्रपल की दरश्टी से राजस्थान का सबसे बड़ा दूर्ग है महरान गड़ दूर्ग, कुंबल गड़ दूर्ग, चितोड़ गड़ दूर्ग और पटने अड़ दूर्ग तो क्षेत्रपल की दरश्टी से राजस्तान का सबसे बड़ा दूर्ग है आपके उपसनमर सी चित्तोड गड़ दूर्ग कुंबल गड़ दूर्ग के बारे मिदा रखता है कि यह आपके राजसमन जिल्ले में है महरान गड़ दूर्ग नवें जिल्लों के गठन के बाद चोधपुर सहर में आता है और भटनेर दूर्ग आपके हनुमान गड़ दूर्ग आता है हनुमान गड़ में ठीक है आगे बात करते हैं अगले प्रश्ण की साथवा प्रश्ण गोरा और बादल का सम्मद चित्वर के किस साके से हैं तो गोरा और बादल इनका प्रत्थम साके से दूसरे साके से तीसरे साके से और चोते साके से तो गोरा और बादम, इनका सम्मध्य चित्तोड के प्रत्थम साके से, ठीकिक, और चित्तोड का प्रत्थम साका हुआ था 1303 में, चित्तोड का दूसा साका हुआ था 1534-35 में, चित्तोड का तीसा साका हुआ था 1567-68 में, ये चित्तोड के प्रमुक तीन साके, इनके बारे में आपको ध्यान रखना है, ठीक, आगे बात किरते हैं, अगले प्रश्न की, आठवा प्रश्न, वह दुर्ग, जो मानसुन महल के नाम से जन जता है, सोनार गड़ दुर्ग, सज्जन गड़ दुर्ग, मेरान गड़ दुर्ग, और कुम्बल गड़ दुर्ग, तो मानसुन महल के नाम से किसे जन जता है option number 2 सज्जन गड़ दुर्ग को सज्जन गड़ दुर्ग आपके उदेपूर में है इसे उदेपूर का मुक्ट मनी भी कहा जता है जिसका निर्वान महराना सज्जन सिंग ने करवाय था और ये कौन सी पहाड़ी पर है ये प्रश्ण कई बार पुझे दे बासदरा पहाड़ी पर ही ठीक है आगे बात करते है अगले प्रश्ण की नववा प्रश्ण कुम्बल गड़ दुर्ग का सिल्पी कोन है मंदन, सूर्ति मिस्र चेता, पुंजा तो कुम्बल गड़ दुर्ग है इसका सिल्पी आपके उप्सिन नमर से मंदन ठीक है, कुम्बल गड़ दुर्गा का प्रारंबिक निर्मान तो असो के पोतर संप्रति ने कर वाय था और इसका अधुनिक निर्मात है महरणा कुम्बा ठीक है, इसके बारे मिदार्ग ने और कुम्बा ने अपने पत्निक कुम्बल वती के नाम पर इसका नाम कुम्बल गड़ रखा था आगे बाद करते हैं अगले प्रश्ण की दस्वा प्रश्ण प्रसिद्ध ड़ईस आके किस दुर्ग के प्रसिद्ध है चित्वड गड़ दुर्ग, चैगड़ दुर्ग, मेरान गड़ दुर्ग और सोनर गड़ दुर्ग तो प्रसिद्ध ड़ईस आके किस दुर्ग के प्रसिद्ध है उप्सन नमबर से सोनर गड़ दुर्ग और सोनर गड़ दुर्ग आपके चैसल मेर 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 ठीक है? आगे बात करते हैं अगले प्रश्ण की क्यारवा प्रश्ण मामा देव कुंड किस किले में इस्तित हैं? कुंबलगड दुर्ग, सहबाद दुर्ग, आमेर दुर्ग, वानगड दुर्ग तो मामा देव कुंड ये है आपके उप्सिन नमबर A कुंपल कट दूर्ग में ठीक और कुंपल कट दूर्ग के दिवार के बारे में जा रिखता है 36 किलोमेटर की दिवार है ठीक इसके बारे में जा रिखते हैं सबसे लंबी दिवार आगे बात करते अगले प्रश्णी की बारे में बारवा प्रश्ण विजेस्तम पर पहला डार्क टिकेट कब जारी किया गये था 1947 में 1948 में 1950 में 1950 में तो विजेस्तम मैंने भी बताया आपको महराना कुंभा ने बनाया था इसको ठीके कब बनवाया 1440 से लगा कर 1448 के बीच में कितने मंजिला है ये? 9 मंजिला है जीचे बारती मुर्टिकला का विश्ण का उसका जाता है और इस पर डार्क टिकेट कब जारी हुआ था? उप्सर में 1950 में इस पर डार्क टिकेट जारी हुआ था ठीके? आगे बात करते हैं अगले प्रस्ण की तेरवा प्रस्ण हुण उंकार तौप की इस दुर्ग में इस्ति थे? खंडार दुर्ग सेरगड दुर्ग बुंदिका किला और सहाबाद दुर्ग तो प्रशिद्ध हुण हुंकार तौप यह आपकी उप्शन नमर भी सेरगड़ दूर्ग और सेरगड़ दूर्ग कामर है तोलपूर में सबके खंडार दूर्ग में कौन सी तौप है प्रशिद सार्दा तौप खंडार दूब श्रोई मादूपूर में इस्ति थे बुंदी का किला है यहाँ पर एक गर्ब गुंजन तौप गर्ब गुंजन तौप और सहबाद दूर्ग में कौन सिब तौप है नवल बाण तौप इन तौपों के बारे में देन रखते हैं इनसे प्रश्ण कई बार प्रिक्षा में बुझे ज़ता है आगे बात करते हैं अगले प्रश्ण की चवधुआ प्रश्ण राजस्तान का एक मत एक ऐसा दूर्ग जिसमें हिंदू मैलाओं के सासाथ मुश्लिम मैलाओं ने भी जोहर किया था सीवाना दुर्ग, चितोरगाट दुर्ग, सोनारगाट दुर्ग और पटनेर दुर्ग तो हिंदु मैलाओं के साथ मुश्लिम मैलाओं ने जोहर किया था ये साक्षे कहां से मिले आपके ओप्सिन नमबर है दी, पटनेयाट दूर्ग हनुमान गड़ से इसके साक्षे मिले थे, ठीकेक, ओर राजिस्तान में सरवादिक विदेसी आकर्मण, सरवादिक विदेसी आकर्मण भी आपके पटनेयाट दूर्ग हनुमान गड़ पर हुए थे, ठीकेक, आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की पंदरवा प्रस्टन कनकाचल पहाड़ी पर कौन सा दूर गशती थे दोसा का किला, चालोर का किला, आमेर का किला और चित्थोडगर का किला तो कनकाचल पहाड़ी पर आपके उप्सन नमबर भी चालोर का किला जब कि दोसा का किला है देवगीरी पहाड़ी पर देवगीरी, पहाड़ी पर, आमेर का दुर्गे काल लिखो पहाड़ी पर इससे प्रकाट चित्तोडगर का किलाएं मेसा के पठार पर ठीक, आगे बाद किरते हैं अगले प्रश्न की सोलवा प्रश्न संकट काल में मेवाड के राजपरिवार का आश्रे स्थल था कोगुंदा दुर्ग, कुंबलगर दुर्ग, चित्तोडगर दुर्ग और सराड़ दुर्ग तुझा रखता है इन में से सराड़ दुर्ग वर्तमान में सलूमबर जिली में आता है पहले चित्तोडगर जिली में आता था है ठीक है, उप्सिन नम्बर बियोजेगा कुम्बल गड़ दूर, कुम्बल गड़ दूर को मेवाड की आँख भी कहा जाता है, ठीक है, आगे बात करते हैं, अगले प्रशनी की, सत्तरवा प्रशनी, किस किले के अंदर की बस्ती जुना बिलवाडा गां के नाम से जनी जाती है तो जुना बिलवाडा गां, कुम्बल गड़ दूर के, सिवाना दूर के, बटनेर दूर को रन्थंपोर दूर के, तो जुना बिलवाडा गां कहा जता है था आपके उप्सिन नम्र ए, कुम्बल गड़ दूर के भीतर की बस्ती को, एक एक, आगे बात करते हैं, अगले प् दूर रहे तोॉ बीना किसी नेव के समत्र ककठोवर्चक्तार बना धूर गए यहापके गागराक्व दूर को ऌदूर गए। या अहुए था आ काली सिन्डे नद्यों के संगाम पर स्थितैंकर चल? दूर गहें, ठीकेक, कौन कौनसी नद्यों के संगम पर, आहुत था, कालिसन ब्रिंद नद्यों के संगम पर, नेश्ट क्यूशन, उननिस्वा प्रश्णे, तारा गड़ दूर का बुंदी का निर्माण कब करवाय गया था, 352, 353, 345 में, 355 में, तो तारा गड़ दूर्ग बुंदी का निर्माण बर्सिंग ने करवाय था, कब करवाय था, उप्शन बर्सी 354 में, अगला प्रश्णे, बीश्वा प्रश्णे, सीवाना दूर्ग किस पाड़ी पर बना है, तो सीवाना दूर्ग आपके उप्शन बर्टी हल देश्वर पाड़ी पर, सबके चीडिया टुप पाड़ी पर आपके महरान गड़ दूर्ग पामती पाड़ी पर आपके सहबाद दूर्ग और इगल की पाड़ी पर आपके सहगड दूर्ग ठेक एक, तो दोस्तों आज ही कलास को हम यहीं पर समापसे करते हैं next मिलते हैं सिप्षरकर की बेतरिन क्लाक्ष साथ इसे पहले अगर आप वीडियो को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सुस्क्राइब करें और वीडियो को सेर चेरो करें Thank you, jahin jahebarat